हेलो शुडेंट कैसे है वह सब बढ़िया चलो आज हम सुरू करेंगे चेप्टर नवीबर है हमारा 12 इसके चुछ कुछ निम्रेगर्स देख लेते हैं रजिस्टर रजिस्टर्स ऑफ मेटल वायर ओफ लेंध वन मीटर यानि कि लेंध है लेंध है लेटर वायर की वह एल इस here is equal to one meter d गई यहाँ पर length one meter in 16 omega यानि कि यहाँ पर रजिस्टर दिया गया 1626 omega in 20H temperature, if the diameter of the wire diameter of the wire यानि कि इसे d कहा जाएगा 0.3 mm सब्सक्राइब करना है यहां पर दिया गया है मिली मीटर में इसको मीटर में करना हो गया सबसे पहले तो यह अच्छी तर किसे देख लो अब क्या करना है रो तो हमारे पास रजिस्टिविटी है उसकी फॉर्मिला क्या है रो इस इकोल डू आरे बाई एल तो यहां पर आर दिया गया हुए था 26A wire होता है wire wire होता है उसका shape कैसा होता है A यानि की area wire का area होता है वो कैसा होता है wire का area होता है वो उसकी shape कैसा होता है cylinder का area pi r square pi r square appointment L ready तो यहाँ पर diameter D 0.3 10 raise to minus 3 omega into meter था ready diameter हमें यहाँ पर क्या दिया गया r यानि की small r radius radius of cylinder यह diameter दिया गया तो इसका radius क्या होगा उसका जो half होगा d by 2 यानि जो भी d रहेगा उसका divided by 2 करो यानि वो रहेगा मारा diameter 26A से ही pi की value आपको 3.40 मिलेगी r, r यानि की d by 2 यानि की diameter का half करो तो यानि की radius होता है l, l यानि की length length थी हमारी 1 meter ready 26A से ही 3.40 यह square इसको भी then आपड़ेगा और इसको भी d का square करो तो d square upon 2 का square हो तो और 4 पर यह 4 numerator का भी denominator रहेगे वो यानि की denominator में आ जाएगा तो यानि की 4 इधर आ जाएगे 2 का square 4 पर यह 4 निचे आ जाएगा ready ता d की value क्या थी आपको मालूम है 3.14 multiply 0.3 10 raise to minus 3 upon 4 ready चलो आप इसका सभी का multiply करोगे आप सभी इसका multiply करोगे ready 0.3 all square था d की value थी 0.3 10 raise to minus 6 तो 26 3.40 0.3 का square करो यानि की 0.93 का square बना यानि की 10 raise to minus 6 upon 4 चलो इन सभी का multiply करोगे 26 30.4 और 0.9 तो सभी का multiply करोगे और divided by 4 करो तो आंसर मिलागा 184 10 raise to minus 6 omega अब सभी का अगर divide करोगे तो यह final answer आपको मिलागा का resistivity is 1.84 10 raise to minus 6 omega यह आपकी omega इंटु meter क्योंकि resistivity का unit है omega इंटु meter तो यह पुरा question solver हो गया इसी तरह के से इस magazine को कुछ doubt विकत या कोई विकत तो आप मुझे बता सकते ओके चलो एलो स्टुडेंट अब हम test book में दिया गया और second numerical के बात बारे में बात करते हैं एक 4 omega register wire is double on it calculate the new resistance of the wire 4 omega resistance यानि कि आपके बास जो resistance है वो 4 omega का है ready यानि r की value है 4 omega ready wire is double on it calculate the new resistance of the wire यानि कि अगर उसे double कर रहा है when a wire is double यानि आप wire को double कर दोगे तो उसकी length would be become a half यानि उसकी length है वो जो पहले से थी वो उससे half हो जाएगी मैं जो बोलडा हूँ आपको समझ में आ रहा है ना when a wire double its length would be become a half यानि उसको गर wire को double कर दिया जाएगी तो उसकी length हो जाएगी half और area of protection would be double यानि कि उसका area है वो double हो जाएगा तो इससे length है यानि कि half यानि L by 2 हो जाएगी और area है उसका double यानि कि two a हो जाएगा आई बात समझ में अच्छे तरीकिस है कंफोर्म क्लियर बात कोई दिक्कत नहीं है आपको एड़ी चल तो को दो फर्स्ट वायर ऑफ्वर्ष्ट वायर के लिए क्या था तो पायर के लिए यहां पर क्या दिया गया है एल दिया गया हुआ एक एल और यह दोनों आती है वह सब फॉल्मिल रो और वाल ल कि अ उसमें हमें ऑ को बनाना पड़ेगा आर को बना ओ तो यह इदर जाएगा okay, दो चलो, रो और लल डीवैट में यहांगा कि बच बच एगा और समर्ख बनारो रिजग में दो रेटी रो यानि वेल्या स्टोट करनी एग रोर्श कि यहांगा तो यहांग चैनल के ऐसे कि वैली यहीं वीडान रहेगी यहीं पर अब जो लेंध यह पहले से कसे हो गई है आप चलो यहां से आरक वेरियेवल तो R2 is equal to क्या होगा direct formula rho L by A चलो L की जगह क्या आएगा अब L by 2 आएगा ना इसे L by 2 और area रो था double हो गए यानि area आजाएगा 2 है तो यह 2 है वो नीचे आजाएगा तो rho L upon 4 है रेडी तो R2 की value क्या थी हमारे इस आप से अगरे बात समझ में अच्छे तरह किसे R2 हमें क्या मिल रहा है वो हमें calculate करना है तो देखो R2 तो यहाँ पर rho L by A हो गया रो L by A तो rho L by A यानि कि हमें rho L by A की value क्या थी 4 तो R2 is equal to क्या हुआ भाई रो रो L by A की formula क्या थी 4 omega उसकी value थी 4 omega और यहाँ पर क्या है 4 रो L by A is equal to क्या था रो L by A is equal to 4 था तो यहाँ पर भी 4 है 4 4 क्या मिला में वान वन ओमेगा रेडी आई बात समय में अची तरीके से इसमें किसी को क्या हूं डिक कर नहीं समझ में रहा है तो आप मुझे बोल सकते है ओके सलो देख लो अच्छी तरीके से रेडी यह पूरा numerical से फिर से एक बार और रिपीट कर रहा हूं देख लो अगर चार ओमेगा का जो रिजिस्टेंश वायर है उसे डिबल कर दिया जाए तो नहीं रिजिस्टर के साओ नो मुझे में पाइं करना है पर अगर जो किसी अगर विए और गिवन और इस एकल टो पोर ओमेगा वें अवायर इस डबल इस लेंथ वो फिकम हाफ तनी उसकी लेंथ वह फोर जाए इन अडिया प्रोस्ट्रेक्शन वोड बिड़ और अडिया और प्रोस्ट्रेक्शन है वह उसका जागा डबल कि इस इकल टो एल बाइटू और आइज इकल टो ए इस एकल टो एंव। बच्ट वायर वर फीकार फल्सट्रार के लिए रहा रहेगी उसमें अडिवाइट में जाए तो मृतिम हा रहा है वासमें आर्बण को बना हो रो ये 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 फोर्मिला है रो आर की वेल्यू ऐगा है वो मेगा तो रो एल भाई है तो फॉर दसेकेंड बाइर सेकेंड वायर के लिए रो याट तू है कि मैं बटीप्लाइए बाई एक रेड़ी अग्वेड़ी अग्वेड़ी अग्वेड़ से जली करते है यहां पर किसी को बीकर नहीं है ला अध्राइब भाई एल आए रो एल भाई याएगा एल की जगा खीया ल भाई 2 से भाई याल पाई आगे लेड़ा है ना आजाएको थो तो कब्सक्राइब च tag रो एल यान की हो जाएगा हमें लुए के इया पर देखों यहां पर अच्छीं तरीकेसे यहां पर देख सकते हो आप रहे जूल difference across the register, यानि कि 100 Jодate, cruc Britney second, यानि कि एकkim费 के अंदर 10 QUE जूल, जूल, हीट प्रोडिउस होता है. तो आप find करो, यानि कि जो heat producer होता है, आपको how omega resistance, potential difference across the register, यानि कि register का आप क्या होगा, वोघ खुना, यानि जूल 100 जूल यानि कि हमें क्या मिल रहा है यहां पर हीट एनरजी 100 जूल है वह हमारी हीट एनरजी है तो एनरजी यानि कि यहां लिक जाहू हीट एनर्जी यानि 100 जूल जो पहले हमें गीवन है वो हमें लिखे लेना है देन आफ्टर प्रोड्यूस को इत सेकेंड फॉर ओमेगा रजिस्टर ने आर इस इक्वाल दू मिलेगा फॉर ओमेगा आया हमें छोसे प्रोड्यूस big यहीं इस मिलें आइसंग दूमन भी ती एक्वाल ऐसंगे को आप दो हम नहीं ला लाएंगे पूरी कि चल सबील बना लो एच को अब बना लो ap यह ए एज को हम यहां पर रहे हैं यह किया हैं यह विद्ञेक्टिल सकते हैं देखो, 100 J heat energy produce of each second, यानि time, time, time T देया गया था, each second, यानि one second, तो T is equal to गया मिला में, one second, ready, यहापर वन दिखा है, R, register यानि की 4, यहाँ से चलो, यह divide में या जाएगा तो multiply में, 100 multiply 4, यानि की V square, तो 4 multiply 100, यानि 400 is equal to V square, चलो, V square, is 400 square root निकलेगा, तो 20, V यानि की 20, यानि potential difference, तो potential difference, is 20 volt, यानि जो potential difference है, वो हमारा हो गया 20 volt, आगे बाद अच्छी तरे के समझे, यहां से कोई दिक्कात, या कोई क्वेरी, अगर या पोच दिक्कात हो, तो आप मुझे बता सकते है, ओके, चलो, अब हम नियु नियु मेरिकल से एक और की discussion कर रहेंगे, और यह discussion, I think, हमारी last second discussion है, इसके बाद हमारी last discussion करेंगे, और यहां पर जब चेप्टर है, वो फतम करेंगे, ready? चलो, question कुछ ऐसा है, हमारे हिसाब से, कि अन्य इलेक्ट्रिक रेफ्रीजेटर इस रेटेद फोर वाट, ओपरेट एट आवर्स डे, यानि एक देन के लिए, वो आज घंटा, रेफ्रीजेटर शूरू अपर रहे, यानि की पावर, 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 यानि की चलो नाव, operate 8 hours day, यानि कि per day में 8 hour, एक दिन में 8 hour, तो time, T, 8 hours, यानि तो 8 hours में कितनी, यानि 8 hours, ready, what is the cost of energy operates for 30 day, यानि कि time, 30 day operate करने के लिए, एक दिन में 8 hours, या 13 day, total time कितना, अगर 240 hours, इन total time क्या हो गया, हमारा 240 hours, क्योंकि एक दिन में 8 hours, use करते हैं, 13 days में 240 hours, ready, 8 rupees 303 per kilowatt hour, अगर वो, एक किलो वर्ट अवर का, अगर 3 rupees, तो अतना total energy का कितना पैसा खर्श होगा, पहले तो total energy कितनी है, वो ही ढूंदना पड़ेगा, तो हमारे पास, W by T, W यानि कि work, वर्क यानि one type of energy, वर्क को variable बना लो, P multiplied T, P, P यानि 400, और T यानि 240, इसका multiply करोगे तो, 9, 6, 2, 3, ready, आगे बात समय में, वोल्ट अवर हो गए आए, इसको अगर किलो वोल्ट अवर में समय में यह हो गए आमारा work, वर्क यानि one type of energy होजी, work is one type of energy, यानि कि total energy इतनी ही यूज़ होगी, इफ, इफ, वन किलो वोल्ट अवर, वी यूज़ अवर, वन किलो वोल्ट अवर, तो, 90 किलो वोल्ट अवर, आव, मैनी रुपीज, यानि कितने रुपीज होगे, यहां पर यह यूज़ काता, वन किलो वोल्ट अवर तो, तो, 3 रुपीज होगी, तो, 90 किलो वोल्ट अवर के लिए, कितने रुपीज होगी, तो, इसको cross multiply करो, तो आपको आंसर मिलेगा रुपीज 288 तो टोटल कोस्ट ओफ एनरजी इस रुपीज 288 आगे बात समझ में अच्छी करते विए से यहां पर किसी को कुछ दाव या दिक्कत हो तो आप मुझे पूद सकते हो के चलो कि यह हमारा लास्ट नुमेरिकल से इस नास्ट नुमेरिकल झाँसरे किसे देख लो यानिकी यहां पर यह जन्रेंटर से करने होताय है है 220 जन्रेंटर यानि वर्ट पोटेंशियल यानए 240 जन्रेंटर करंटMer जेरोकर 50 मीयंग्यक्वराइब कर तफ करनटेद रिद डॉर इंप ये येडी करा कर देए वाल चिरोपन्तिकि एमक्रेंग्वर Mini जह का है तो अथी तो पावर ओफ बल्प वाट इस दो पावर ओफ वाली फोर्मिला ने पी इस इकल टो आइस वी पी इस इकल टो आइ मुल्टिप्लाइब वी तूटवेंटी मुल्टिप्लाइब 0.50 अगर यह 220 0.50 को वन बैटू भी लिख सकते हैं इससे 110 आएगा तो 110 वोल्ट पावर कितना है युजिका 110 वोल्ट यह हो गया हमारा पूरा नियुम्दिकल्स यहां पर हमारा चप्टर शुरूब खतम होता है बाद में न्यू चप्टर शुरूब करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूँगा कि कैसे हम लोग यहां पर शुरू कर रहें ओके चलो गुद्बाई ए किर फिजबा़ कर शुरूσι नहीं किर तो फि dijए 20IX यहां आपको करेंगे हमारी विष्प